A very good morning to all of you दोस्तों, स्वागत है आप सभी का YT Education में। सुबह के छः बज चुके हैं और एक सवाल आपसे, पढ़ाई कर रहे हैं ना आप लोग? पढ़िए, क्योंकि अब हम लोग अक्टूबर में चले आए हैं। अक्टूबर 2020 के कुछ करंट अफेयर हम आप तक साझा करेंगे। जी हाँ, नवंबर दिसंबर मैंने समाप्त कर दिया है और साथ में एक कल का जो वीडियो दिया था वो जनवरी 2021 का था, एक दूसरे वीक का, ठीक है, दो वीकों का। लेकिन यहाँ पे अक्टूबर में अब हम लोग प्रवेश कर रहे हैं, क्योंकि हम आपको पूरे साल का करंट अफेयर देने का प्रॉमिस किए हैं। तो आप पढ़ रहे हैं ना, तो पढ़िए, नहीं पढ़िएगा तो फिर बहुत पछताइएगा। और रोज ये क्यूज सुबह के छः बजे उठकर अटेंड कीजिए हमारे साथ। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो ऐसे ही पल पल की अपडेट के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन दबा के, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले जा सके। और आप हमारा टेलीग्राम ज्वाइन कीजिए। देखिए चैनल पे जैसे ही जाएंगे आप, अबाउट वाले सेक्शन में जाएंगे, आपको यहाँ पे टेलीग्राम का लिंक दिख जाएगा, ठीक है। आपको क्या करना है, क्लिक कर लेना और टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना है। जी हाँ, और कोई भी डाउट होता है तो आप हमें व्हाट्सएप पे भी कनेक्ट कर सकते हैं, कोई भी डाउट अगर पूछना हो तो पूछ सकते हैं। ओके, चलिए शुरुआत करते हैं आज के पहले प्रश्न से और लेकर आए हैं आपके लिए फिर से टॉप 25 क्वेश्चन आर. तो पहला क्वेश्चन कहता है कि FTII governing council के चेयरमैन के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Who was appointed as the chairperson of the FTII Governing Council? तो क्या आप उत्तर कर रहे हैं यहाँ पे शेखर कपूर? तो आपका उत्तर बिल्कुल सही है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, शेखर कपूर जो है सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय ने फिल्म निर्माता शेखर कपूर को Film and the Television Institute of India Society की चेयरमैन के रूप में नियुक्त कर दिया है। अब आपको एक चीज थोड़ा सा अपडेट कर दूं मैं इसके स्टैटिक पार्ट को लेकर कि उन्होंने, उन्हें वर्ष 2003 में, जी हाँ नोट कर लीजिएगा, वर्ष 2003 तक Film and Television Institute of India के अध्यक्ष भी बनाया गया था। तो अभी वर्तमान में Film and Television Institute of India chairman की तरफ से बीपी सिंह की जगह ये लेंगे। जी हाँ दोस्तों, ये क्वेश्चन पूछ सकता है कि किसको सक्सीड किया इन्होंने, तो याद रखिएगा बीपी सिंह को। शेखर कपूर को उनकी प्रसिद्ध फिल्में जैसे कि मौस, मासूम, मिस्टर इंडिया, एलिजाबेथ और बैंडिट क्वीन के लिए जाना जाता है। ये उनकी प्रसिद्ध फिल्मों में से है, ठीक है, आपने देखी भी होंगी इन सभी फिल्मों को, आशा करते हैं। सवाल नंबर दो पे चलते हैं दोस्तों, किस भारतीय अभिनेता को यूएनडीपी के द्वारा स्पेशल ह्यूमैनिटेरियन एक्शन अवार्ड से सम्मानित किया गया है? देखिए ये सवाल मैं आपको बता चुका हूं, इसलिए इसका आंसर मैं आपसे चाहता हूं कि जल्दी से नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। एग्जैक्टली दोस्तों, आप अगर सोनू सूद को यहाँ पे उत्तर कर रहे हैं, आंसर ए हो जाएगा। अच्छा, अंडरलाइन किया गया है यहाँ पे थोड़ा सा, चलिए मैं आपको एक क्लू के तौर पे बता भी दिया हूँ। तो भारतीय बॉलीवुड अभिनेता हैं दोस्तों सोनू सूद। अट्ठाईस सितंबर, 28 सितंबर 2020 को इनको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम की तरफ से एसडीजी ह्यूमैनिटेरियन एक्शन अवार्ड से सम्मानित किया गया है। दोस्तों आपको बता दें कि ये अवार्ड उनको इसलिए दिया गया है कि लॉकडाउन के तहत लाखों प्रवासियों को उनके घर भेजने और विदेशियों को फंसे छात्रों को उनके घर तक सलामत पहुंचाने का जिम्मा उठाया था इन्होंने, जिसके चलते ये अवार्ड से सम्मानित किया गया है। अच्छा, एक चीज़ और क्लियर कर दें, शायद हो सकता है कि एग्जाम में बन जाए यहाँ से, और जो छात्र BPSC का तैयारी कर रहा है ना उनको ये सारी डिटेल जानना जरूरी है और bihar daroga के लिए। तो इस प्रतिष्ठित सम्मान से भारतीय अभिनेत्रियों को भी सम्मानित किया गया है, जिनमें कि प्रियंका चोपड़ा है। अच्छा, एक दोस्तों एंजेलिना जोली हैं जो कि यहाँ पे अभिनेत्री हैं बॉलीवुड में, उनको भी दोस्तों सम्मानित किया गया है इसके लिए। ओके, हॉलीवुड में एंजेलिना जोली शायद है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए, तो यहाँ पे सोनू सूद और प्रियंका चोपड़ा याद रहेगा। जी हाँ, सवाल नंबर चलते हैं तीन की तरफ दोस्तों। भारत के किस शहर ने रेजिलेंस श्रेणी में यूनेस्को पुरस्कार जीता है? अब ये बहुत अच्छा सवाल है, which Indian city has won the UNESCO award in the resilience category? तो क्या आप उत्तर कर रहे हैं सूरत? जी हाँ दोस्तों, गुजरात का शहर है जिसको कि नेटफ्रेक्सो स्मार्ट सिटी अवार्ड के दूसरे संस्करण में विश्व स्तर पर 10 शहरों के एक सम्मान में सम्मानित किया गया है। दोस्तों सूरत का भारत का एकमात्र शहर, पूरे वर्ल्ड भर में जितने भी शहर हैं उनमें से सूरत जो है भारत का एक शहर जिससे जो कि नेटफ्रेक्सो स्मार्ट सिटी अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ओके, अब बहुत सारे सवाल बनते हैं यहाँ से जोड़कर। रेजिलेंस श्रेणी में यूनेस्को की तरफ से नेटफ्रेक्सो स्मार्ट, स्मार्ट सिटी का अवार्ड दिया गया इनको। अब इसमें Medellin, Espoo, Dakar, Santiago, Vienna, Austin, Tallinn और सेंजिन जैसी कई अन्य शहर हैं जो कि शामिल है, उसमें एक सूरत भी है गुजरात का। दोस्तों सवाल अगर गुजरात से बना है तो थोड़ा सा आपको स्टैटिक पार्ट पे आना होगा हमारे साथ। जी हाँ, यहाँ पे गुजरात के सीएम कौन है? जी हाँ, विजय रूपानी। याद रखिएगा दोस्तों, सवाल मैं बता रहा हूं तो पूछूंगा भी आपसे। तो विजय रूपानी जो है ये सीएम है। अच्छा, गवर्नर कौन है? तो आचार्य देवव्रत, आचार्य देवव्रत, आचार्य देवव्रत लिख लीजिएगा, बोल रहा हूं मैं। और गांधीनगर जो कि कैपिटल सिटी हो, ये तीन डेटा जो है आपको लिखना पड़ेगा, याद करना पड़ेगा। यहां से एक नंबर का क्वेश्चन बनेगा ही, जो कि एक्स्ट्रा मैं बता रहा हूं हर जीके जीएस में आपको। ओके, सवाल नंबर चार, भारतीय डाक किस राज्य के सर्कल सावंतवाड़ी खिलौने पर चित्र पोस्टकार्ड जारी करेगा? तो देखिए सावंतवाड़ी जो है दोस्तों महाराष्ट्र का क्षेत्र है, ठीक है, और वहां का खिलौना बहुत फेमस है और उसके ऊपर चित्रकारी हुई है पोस्ट कार्ड पे दोस्तों। तो ये एक सौ इक्यावन साल का चिन्हित करने वाला सावंतवाड़ी को यहाँ पे दोस्तों यह जारी करने का घोषणा किया गया दोस्तों।
सावंतवाड़ी खिलौने महाराष्ट्र के सिंधुदुर्ग जिले में एक सावंतवाड़ी क्षेत्र है जो कि कलाकृतियों के लिए फेमस है दोस्तों। सवाल अगर महाराष्ट्र से बना है तो उत्तर कीजिएगा यहाँ पर दोस्तों, महाराष्ट्र के सीएम है उद्धव ठाकरे, भगत सिंह कोश्यारी यहाँ के हैं दोस्तों गवर्नर, और यहाँ की कैपिटल सिटी मुंबई होती है दोस्तों। जी हाँ, याद रखिएगा ये तीन स्टैटिक पार्ट। सवाल नंबर पाँच, दक्षिण पूर्व रेलवे ने ऑपरेशन मेरी सहेली परियोजना किस ट्रेन से शुरू हो गई है? देखिए पढ़ाई कीजिए, योजनाएं जो आपके एग्जाम में पूछी जा रही हैं, जैसे कि अगर आप एनटीपीसी का एग्जाम दे रहे होंगे तो वहां पे एक चीज़ बता दूं कि 2015 तक की योजनाओं का पूछा गया है। जब से मोदी सरकार यहाँ पे आई है तब से लेकर अब तक के योजनाओं के बारे में पूछा जा रहा है। तो ये सिनारियो आपके BPSC में, bihar daroga में भी हो सकता है, bihar constable में भी हो सकता है। ओके, चलिए, तो दक्षिण पूर्व रेलवे ने ऑपरेशन मेरी सहेली परियोजना किस ट्रेन में शुरू की है? बिल्कुल याद रखेंगे दोस्तों, इनमें सभी, जी हाँ, हावड़ा यशवंत यशवंतपुर एक्सप्रेस, अहमदाबाद स्पेशल और मुंबई स्पेशल जो है हावड़ा टू मुंबई, इन तीनों में ही दोस्तों। अब देखिए दक्षिण पूर्व रेलवे से सवाल जुड़ा है तो ये क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछता है, जो कि छात्र एनटीपीसी का एग्जाम दे रहे हैं ना, उनके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रहा हूँ। दक्षिण पूर्व रेलवे का महाप्रबंधक के बारे में पूछ सकते हैं, कौन है अभी? तो संजय कुमार मोहंती, लिख लीजिएगा इनका नाम, संजय कुमार मोहंती जो हैं यहाँ के महाप्रबंधक हैं। दक्षिण पूर्व रेलवे का मुख्यालय पश्चिम बंगाल में होता है, ये भी आप नोट कर लेंगे, ठीक है। कहाँ पे होता है? पश्चिम बंगाल में। सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों छह पे, भारतीय समाचार पत्र सोसाइटी के अध्यक्ष पद पर किसे नियुक्त किया गया है? ये भी एक सवाल इंपॉर्टेंट है जो कि आपके लिए है, और हर सवाल आपको अंग्रेजी माध्यम में भी दे रहा हूँ यहाँ पे, ताकि करंट अफेयर एक ऐसा टॉपिक है जो कि आपके एसएससी, एनटीपीसी, उसके अलावा रेलवे और उसके अलावा बिहार के एग्जामिनेशन, अदर स्टेट के एग्जामिनेशन, हर जगह काम आएगा। इसलिए मैं आपको दोनों ही लैंग्वेज में दे रहा हूँ कि हर जगह के छात्र इसको पढ़ सकें। भारतीय समाचार पत्र जो है सोसाइटी के अध्यक्ष पद पर किसे नियुक्त किया गया है? तो आंसर कीजिए जल्दी से आप लोग। बिल्कुल, द इंडियन न्यूज़पेपर सोसाइटी, याद रखेंगे एल एडमिलन, नोट कर सकते हैं, एड एडी मोलम, नोट कर सकते हैं, इनका नाम है दोस्तों। B is the right answer. इनको ये अवार्ड से सम्मानित किया गया। ये हो सकता है कि सवाल स्टैटिक पार्ट से पूछ लिया जाए। ओके, इसके साथ साथ दोस्तों आनंद बाजार पत्रिका और आर्थिक टाइम्स और आज समाज जो है ना, आज समाज जो है सोसाइटी, उनको भी कोषाध्यक्ष चुना गया वहाँ पे। ओके, याद रखेंगे। और ये हुआ है दोस्तों बेंगलुरु में, ये जो आयोजन हुआ है ये बेंगलुरु में हुआ है। अच्छा सवाल देखिए, जब बेंगलुरु से जुड़ा है यानी कि कर्नाटक, ठीक है, कर्नाटक की राजधानी है बेंगलुरु, ये आपको तो पता चल गया। तो आप बताइए यहाँ पे हमें कि who is the governor of Karnataka, नीचे कमेंट बॉक्स में और सिक्स नंबर के साथ आंसर कीजिएगा। चलिए मैं यहाँ के मुख्यमंत्री का नाम बता देता हूँ, बी एस येदियुरप्पा, याद रखिएगा। सवाल जो पूछा हूँ उसका जवाब आपने आपको देना है। रसायन विज्ञान के लिए किसे शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? Who was awarded at the Shanti Swarup Bhatnagar award in chemistry? जल्दी से आंसर करेंगे दोस्तों, ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आ सकता है परीक्षाओं में। बिल्कुल, अगर आप उत्तर कर रहे हैं दोस्तों डॉक्टर ज्योति मरई, ज्योति मरई डैश और उसके साथ साथ डॉक्टर सुबी जैकब जॉर्ज, ये दोनों को दिया गया है दोस्तों, both A and B option are correct. तो आंसर हमारा डी हो जाएगा यहाँ पर। 26 सितंबर 2020 को शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार देने की घोषणा की गई थी डॉक्टर हर्षवर्धन सिंह। ये कौन है? तो हमारे देश के वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद के, जी हाँ, कार्यकर्ता हैं भाई अभी। तो आपको बता दें कि ये जो है अनुसंधान की स्थापना दिवस के अवसर पर भी किया गया। ओके, वर्ष 2020 जो है शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार जो 14 वैज्ञानिकों को दिया गया है, जिनमें से ये दोनों हैं। ठीक, नाम याद रखिए, इससे जुड़े हुए सवाल अभी और आगे आएंगे। ठीक है, मैं पूछूंगा भौतिकी के बारे में, वो भी सवाल मैंने रखा है यहाँ पे, क्योंकि देखिए यही स्टैटिक पार्ट जो है ना आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। एक सवाल है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 8, किस भारतीय को देहरादून सैन्य एकेडमी का पुरस्कार नियुक्त किया गया है? जल्दी से आंसर कर लेंगे। तो लेफ्टिनेंट जनरल हरविंद, हरिंदर सिंह, बी उत्तर कर लेंगे दोस्तों। यहाँ पे हमारा उत्तर क्या हो जाएगा? B is the right answer. अच्छा दोस्तों बता दें कि लेफ्टिनेंट जनरल हरिंदर सिंह जो हैं ये देहरादून सैन्य एकेडमी के वर्तमान प्रमुख, जी हाँ, पीजी के मेनन की जगह लेंगे। ठीक है, लेफ्टिनेंट जनरल हरिंदर सिंह देहरादून के सैन्य एकेडमी के प्रमुख नियुक्त किए गए हैं। अब चूंकि देहरादून से सवाल उठा है तो आपको बताना होगा दोस्तों कि देहरादून जो है किस स्टेट की राजधानी है? बिल्कुल उत्तराखंड की। उत्तराखंड की गवर्नर कौन है? तो बेबी रानी मौर्य। ठीक, ये भी याद रखिएगा, सवाल पूछ रहा हूँ, बता रहा हूँ तो पूछूंगा भी। त्रिवेंद्र सिंह रावत इसके मुख्यमंत्री हैं। ओके, सवाल नंबर चलते हैं 9 की तरफ। दोस्तों, किस देश ने नवंबर 2020 में अंतरिक्ष में दुनिया का पहला क्षुद्रग्रह खनन रोबोट भेजने की घोषणा कर दी है? बहुत ही इंपॉर्टेंट सब यहाँ पे क्वेश्चन है दोस्तों। और आपको बता दें कि which country announce the sending of world's first asteroid mining robot into space in November? तो China is the right answer. जी हाँ दोस्तों, चाइना जिनका उत्तर आ रहा है बिल्कुल उत्तर सही कर रहे हैं। अब देखिए मैं इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल बता दूं कि चीन ने अभी निजी बीजिंग कंपनी है ओरिजिनल, जी हाँ उसका नाम लिख लीजिएगा ओरिजिनल, ओरिजिनल स्पेस करके नाम है इसका। वो दुनिया का पहला खनन रोबोट है जो कि एस्ट्रॉयड यानी कि क्षुद्रग्रह जो होते हैं ना, जो अंतरिक्ष से गिरते हैं कभी-कभी पाए जाते हैं, तो उसके खनन के लिए अंतरिक्ष में भेजे जाने का निर्णय कर लिया है चाइना ने। और इस रोबोट को नियो वन के नाम से जाना जा रहा है, जो कि चीनी लॉन्ग मार्च रॉकेट की मदद से भेज रहा है इसको। इसका वजन ज़्यादा नहीं है, 30 ग्राम का होगा, और जो 500 किलोमीटर की ऊंचाई पर पृथ्वी के कक्ष में प्रवेश भी करेगा।
ठीक है, ये इंपॉर्टेंट था। यहाँ से चीन की राजधानी बीजिंग होती है। यहाँ की कैपिटल करेंसी जो है दोस्तों, करेंसी रेनिनबी है। और आप बताइए कि who is the president of China, क्योंकि इस पे हंसी आएगी आप सभी को, पूरे दुनिया को परेशान कर रखा है इनने। चलिए सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों 10 पे। कंबोडिया देश में भारत का अगला राजदूत किसे नियुक्त किया गया है? बिल्कुल ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये हैं देवयानी उत्तम खोबरागड़े। जी हाँ, जी हाँ, देव, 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 देवयानी उत्तम खोबरागड़े, इनको कंबोडिया देश के लिए अगला राजदूत नियुक्त किया गया है दोस्तों। अब ये देवयानी उत्तम खोबरागड़े जो हैं, ये अभी भारतीय विदेशी सेवाओं के लिए दिल्ली मुख्यालय में सचिव के पद पर कार्यरत हैं फिलहाल, दिल्ली मुख्यालय में। जी हाँ, भारतीय विदेश सेवा के लिए फॉरेन सर्विसेज में। तो ये दोस्तों 1999 बैच की आईएएस अधिकारी भी हैं, जो कि 21 साल के करियर में बर्लिन, इस्लामाबाद, रोम, न्यूयॉर्क जैसे जगहों पर राजदूत के रूप में कार्य भी कर चुकी हैं। तो इनकी अचीवमेंट को भाई याद करना जरूरी है, याद रखिएगा जरूर से इनको। सवाल नंबर 11 पे चलते हैं दोस्तों। किस बैंक ने warehouse commodity finance app launch किया है दोस्तों? इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट। जी हाँ दोस्तों, ये कौन सा बैंक है जिसने कि वेयर हाउस कमोडिटी फाइनेंस के लिए एक एप्लीकेशन लॉन्च किया है? तो वो है दोस्तों H D F C bank. C is the correct answer. आपने अभी हाल में देखा होगा एनटीपीसी एग्जाम में भी बैंकिंग से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा रहे थे। इनफैक्ट bihar daroga में भी बैंक के क्वेश्चन थे और अभी आपको BPSC में भी क्वेश्चन देखा गया है। तो यहाँ से जरूर जो भी नया अपडेट है वो थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा आपको। एचडीएफसी बैंक के अभी वर्तमान सीईओ कौन है? CEO of HDFC bank Aditya Puri. Aditya Puri जो है ये हैं इसके सीईओ। अच्छा, एचडीएफसी बैंक का मुख्यालय मुंबई है, याद रहेगा। एचडीएफसी बैंक की स्थापना पूछ सकता है तो 1994, क्या मैं सही हूँ? एग्जैक्टली उन्नीस सौ चौरानवे इज द राइट आंसर. आप लोग भी याद रखिएगा, मुझे तो याद है, वैसे आप लोगों को भी याद रखना बहुत ज़रूरी है। धनलक्ष्मी बैंक के बोर्ड में अतिरिक्त निर्देशक के पद पर किसे नियुक्त किया गया है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन बन सकता है दोस्तों। धनलक्ष्मी बैंक स्टैब्लिश्ड हुआ था दोस्तों 1927 में, जी हाँ, और डी के कश्यप हैं, जी हाँ, नोट कर लेंगे दोस्तों यहाँ पे, डी के कश्यप हैं director, additional director of the board, ठीक है, याद रखिएगा। 28 सितंबर 2020 से 27 सितंबर 2020 तक इनका कार्यकाल रहने वाला है, और जिसमें कि बैंकिंग संबंधित सभी क्षेत्रों का ये आकलन करेंगे। जी हाँ, किसके? तो आरबीआई के निजी क्षेत्र के इस धनलक्ष्मी बैंक के एज अ महाप्रबंधक यानी कि एडिशनल डायरेक्टर के रूप में डी के कश्यप, नाम याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है।
सवाल नंबर तेरह पे चलते हैं। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से फिर एक सवाल है, एसबीआई के नया सीएफओ, चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर, किसे नियुक्त किया गया है एसबीआई का? ये अपने आप में इंपॉर्टेंट नहीं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। इनका नाम है चरणजीत सुरिंदर सिंह अत्रा। जी हाँ दोस्तों, आंसर क्या कर लेंगे, A is the right answer. देखिए आपको बता दें कि एसबीआई जो है उसका मुख्यालय भी मुंबई है, याद रखेंगे, और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया कहते हैं इसको। एसबीआई की स्थापना 1955 में किया गया था दोस्तों, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। और अच्छा, एसबीआई के वर्तमान चेयरपर्सन कौन है? तो रजनीश कुमार है, ये आप नाम याद रखिए। तीन स्टैटिक पार्ट यहाँ से भी आपको याद रखने पड़ेंगे। तो अभी कार्यकारी वित्तीय अधिकारी हैं श्री वेंकटेश नागेश्वर, उनकी जगह पे अब ये जो है चरणजीत सुरिंदर सिंह अत्रा आएंगे। तो किसको सक्सीड करेंगे ये भी बता दिया, श्री वेंकट नागेश्वर को, ठीक है, याद रखिएगा, जो कि अभी यहाँ पे सीएफओ हैं। सवाल नंबर 14 दोस्तों, किस राज्य सरकार ने सड़क मरम्मत योजना पथश्री अभियान शुरू किया है? वाह, बहुत अच्छी बात है, पथश्री अभियान। जी हाँ दोस्तों, किस स्टेट ने किया है शुरुआत इसका? देखिए नाम से थोड़ा सा समझ में आता है कि कौन शुरुआत कर सकता है। जी हाँ, Paschim Bengal is the right answer, C is the correct answer. आपको बता दें कि इस योजना में करीब 12,000 किलोमीटर वाली सड़कों को 7,000 खंडों से अधिक हिस्सों को मिशन मोड के तहत इसको लिया गया है और पथश्री अभियान नाम दिया गया है। गुड। दोस्तों आपको बता दें कि पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री हैं ममता बनर्जी, जगदीप धनखड़ यहाँ के होते हैं गवर्नर, और जो यहाँ पे कैपिटल सिटी है वो कोलकाता होती है। याद रखिएगा तीनों स्टैटिक पार्ट। किस राज्य को स्वच्छ सुंदर सामुदायिक शौचालय श्रेणी में प्रथम स्थान दिया गया है? आइए अपने आप में एक अच्छा और स्पेशल क्वेश्चन है, आंसर कीजिएगा। बिल्कुल दोस्तों, आंसर अगर आपका आ रहा है यहाँ पे गुजरात, तो आपका उत्तर बिल्कुल सही है। D is the right answer. Which state rank first in the clean beauty community toilet category? तो गुजरात। अभी गुजरात के बारे में मैंने आपको सारा स्टेटस बता दिया है, स्टैटिक पार्ट भी बता दिया उसका, तो ध्यान रखेंगे। सवाल नंबर 16 पे चलते हैं। किस राज्य सरकार ने किसानों तक उर्वरकों को होम डिलीवरी सेवा करने का फैसला लिया है दोस्तों? जी हाँ दोस्तों, आंसर करेंगे, ये कोई नहीं है, आंध्र प्रदेश है। आंध्र प्रदेश राज्य के अभी वर्तमान उर्वरक मंत्री कौन है? डीवी सदानंद गौड़ा। डीवी सदानंद गौड़ा, ये नाम याद रखिएगा। इन्होंने राज्य के किसानों के लिए उर्वरक होम डिलीवरी करने का फैसला किया है। आपको बता दें कि 3.1 सॉफ्टवेयर और एसएमएस गेटवे और उर्वरकों का होम डिलीवरी सुविधा शुरू करने का ये फैसला लिया गया है दोस्तों, जी हाँ, आंध्र प्रदेश की सरकार के द्वारा। अच्छा सवाल बनता है स्टैटिक पार्ट को लेकर। आंध्र प्रदेश के कैपिटल सिटी अमरावती है और गवर्नर हैं विश्वभूषण हरिचंदन, लिख लीजिएगा। और यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं वाई एस जगनमोहन रेड्डी, याद रहेगा। और देवगौड़ा जो है, जी हाँ दोस्तों, डीवी सदा सर्वानंद गौड़ा क्या है इनका नाम, सदानंद गौड़ा है भाई, ठीक है। तो ये है जो कि यहाँ के उर्वरक मंत्री हैं। दोस्तों सवाल नंबर 17, किसने सीआरपीएफ दिव्यांग योद्धा साइकिल रैली का उद्घाटन किया? ऐसे सवाल बनेंगे और बार-बार बनेंगे। तो हमारे खेल मंत्री हैं किरण रिजिजू जी, केंद्रीय खेल मंत्री हैं किरण रिजिजू, याद रखेंगे दोस्तों, आंसर सी हो जाएगा यहाँ पे। इन्होंने गुजरात के साबरमती आश्रम के होने वाले सीआरपीएफ दिव्यांग योद्धा साइकिल रैली का हरी झंडी दिया था, यानी कि शुरुआत किया था। 16 दिन का और 1000 किलोमीटर की दूरी दिल्ली पहुंचेगी। जी हाँ दोस्तों, सीआरपीएफ के दिव्यांग योद्धा। सीआरपीएफ का मुख्यालय है दोस्तों नई दिल्ली में, याद रखेंगे। इसकी स्थापना कब की गई थी तो 1939। ये क्वेश्चन बन चुका है एग्जाम में, इसलिए फिर से रिपीट होने के चांसेस बढ़ते हैं। केरला राज्य में किसने 90 दिनों में 350 ऑनलाइन कोर्स करने वाला वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया? ये क्वेश्चन मैं बता चुका हूँ, ठीक है। और ये एक छात्र है दोस्तों जिसका नाम है आरती रघुनाथ। जी हाँ, आरती रघुनाथ, याद रखिएगा। इन्होंने, आरती रघुनाथ ने एमईएस कॉलेज में एमएससी बायो में बायो बायोकेमिस्ट्री की सेकेंड ईयर की छात्रा हैं, जिन्होंने कोर्सेरिया, ठीक है, प्लेटफॉर्म पर अपना नाम दर्ज किया है दोस्तों, ठीक है, याद रखिएगा। सवाल नंबर चलते हैं 19 पे दोस्तों, किसे गोल्डन मैन, किसे गोल्डमैन सैक्स और Fortune global women leader award से सम्मानित किया गया है या नामित किया गया है? तो ये भी एक अच्छा सवाल है भाई। जी हाँ, who was nominated for the Goldman Sachs and the Fortune global women leader award 2020? तो ये अवार्ड दिया गया है दोस्तों, जी हाँ, सी रेयान एडवर्ड्स को, सी रेयान एडवर्ड्स को, नाम याद रखिएगा बस। अगला सवाल, किस शहर में रेडियो प्रिजन का शुभारंभ किया गया है? बहुत अच्छा सवाल है, ये सवाल बन सकता है परीक्षा में। तो रेडियो, रेडियो प्रिजन लॉन्च किया गया दोस्तों, गुजरात का शहर Ahmedabad. C is the right answer, note कर लीजिएगा दोस्तों। गांधीनगर कैपिटल सिटी है, गवर्नर आचार्य देवव्रत हैं, विजय रूपानी मुख्यमंत्री हैं गुजरात से। इसके तहत जो ये शुभारंभ किया गया है रेडियो प्रिजन, इसके तहत जेल के कैदियों की सजा पूरी होने पर जेल से छूटने की सूचना रेडियो पर अब दी जाएगी और एक विशेष धुन भी बजाई जाएगी। C is the right answer. सवाल नंबर 21, लॉन्च पुस्तक। जी हाँ दोस्तों, एक पुस्तक लॉन्च की गई है, discovering the heritage of Assam. इसके लेखक कौन है ये बता दीजिए हमें बस। बिल्कुल, अगर आप उत्तर कर रहे हैं Padmapani Bora is the right answer, C is the correct answer. इस पुस्तक को वर्ष 2009 बैच के आईएएस अधिकारी पद्मपाणि बोरा ने लिखा है। जी हाँ, आईएएस कैडर के ये अधिकारी रह चुके हैं और इसमें जो विभिन्न जातियां हैं, जनजातियां हैं जो कि असम को विरासत में मिली हुई हैं, उनकी परंपराओं को दर्शाया गया है दोस्तों। पुस्तक पढ़िएगा, जी हाँ, कभी मौका मिले तो पुस्तक पढ़ने का शौक डालिए, बहुत सारी चीज़ें कर बैठेंगे आप।
दोस्तों आपको असम के बारे में थोड़ा सा मैं आपको बता दूं स्टैटिक पार्ट। दीसपुर इसका कैपिटल सिटी है, जगदीश मुखी गवर्नर हैं, सर्बानंद सोनोवाल यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं, याद रखिएगा। सवाल नंबर 22 पे चलते हैं। किसे वर्ष 2020 का फिजियोलॉजी नोबेल पुरस्कार दिया गया है? ये अपने आप में भी एक अच्छा सवाल है। तो ये है दोस्तों, जी हाँ, देखिए नोबेल पुरस्कार से एक और सवाल, तो ये अल्टर, राइस और ह्यूटन, ये तीनों को दिया गया है, ठीक है। 2020 फिजियोलॉजी पुरस्कार हेपेटाइटिस सी वायरस की खोज के लिए दिया गया है, ठीक है। ये भी ध्यान बता दूं आपको, हेपेटाइटिस सी के लिए ये खोजने के लिए इन तीनों को ये सम्मान दिया गया दोस्तों, नोबेल पुरस्कार 2020, ठीक है। अल्टर, राइस, ह्यूटन, याद रखिएगा तीनों का नाम। सवाल नंबर 23, किस राज्य की मशहूर मिर्च है दोस्तों, इसका नाम है जिसको जीआई टैग दिया गया है, जी हाँ, डले खुरसिनी किस राज्य का है दोस्तों, बताइए जल्दी से। जी हाँ, बिल्कुल उत्तर सही कर रहे हैं, सी सॉरी बी सिक्किम, बी सिक्किम को दिया गया है ये जीआई टैग दोस्तों। चूँकि देखिए 480 रुपये प्रति किलो की दर से ये बेची जाती है और सिक्किम राज्य के उत्तर पूर्वी क्षेत्र में जो कृषि होता है वो जो है वो इसकी होती है, जो कि डले खुर्शीनी करके है ये मिर्च का नाम, जिसको जीआई टैग दिया गया। दोस्तों सिक्किम से सवाल जुड़ा है तो यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है, जल्दी से आंसर करेंगे। सिक्किम के मुख्यमंत्री हैं दोस्तों, जल्दी से आंसर कीजिएगा, बिल्कुल पीएस गोले, जी हाँ, मुख्यमंत्री सिक्किम के। और यहाँ के राज्यपाल कौन है, तो गंगा प्रसाद। पीएस गोले क्यों, इससे पहले कौन थे, तो इससे पहले थे दोस्तों प्रेम सिंह तमांग, ठीक है। अब जो है यहाँ पे बने हैं पीएस गोले, प्रेम सिंह, जी हाँ, पी प्रेम, एस फॉर सिंह और गोले लिख दिया गया है यहाँ पे, तमांग है ये, ठीक है, इसको ध्यान रखेंगे आप लोग। चलिए सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों, यहाँ पे आंसर वही कीजिएगा, प्रेम सिंह तमांग है, मैं मजाक कर रहा था। चलिए, और गंगा प्रसाद गवर्नर हैं, ठीक है ना। लॉन्च की गई है पुस्तक दोस्तों the very extremely most naughty Asur tale for kids, ये पुस्तक कौन लिखा है दोस्तों? बिल्कुल आंसर करेंगे दोस्तों यहाँ पे इट्स ए आनंद नीलकांतन। जी हाँ दोस्तों, आंसर क्या करेंगे, आनंद नीलकांतन जो है इसके लेखक हैं। यह पुस्तक जुड़वा असुर कुड़ुक्का और मड़क्का, कुड़ुक्का और मड़क्का की कहानी पर आधारित है, जो कि स्कूल जाना अच्छा नहीं लगता था उन्हें, उनके ऊपर ये फिल्म, ये जो है पुस्तक लिखी गई है, ठीक है, याद रखेंगे। सवाल नंबर 25 दोस्तों, वर्ष 2020 की फिजिक्स नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया? देखिए केमिस्ट्री का बताया मैंने आपको, फिजिक्स का भी आप बता दीजिए यहाँ पे।
बिल्कुल, ये हैं पेनरोज, गेंजल और गेज, ये तीनों। जी हाँ दोस्तों, जिनको फिजिक्स के लिए यह सम्मान दिया गया है नोबेल पुरस्कार। All of above is the right answer. ठीक है दोस्तों, ये ध्यान रखेंगे। अच्छा, रोजर पेनरोज को ब्लैक होल की उत्पत्ति के लिए दिया गया है, जबकि दूसरा फिजिक्स पुरस्कार जो है दोस्तों, ये हमारी गैलेक्सी के केंद्र में जो सुपर मैसिव कंपैक्ट है, ऑब्जेक्ट है, उसकी खोज के लिए गेंजल को दिया गया है और एड्रिया गेज को भी दिया गया है, ठीक है, गैलेक्सी के लिए। तो ये फिजिक्स के लिए इन तीनों को दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, नोबेल प्राइज़, जी हाँ, ये 2020 का याद रहेगा। तो दोस्तों, आज के इस पूरे सिनारियो में हमारा जो टॉप 25 क्वेश्चन है वो भी आज समाप्त होता है। सेट नंबर 14 लेकर आए थे आपके लिए, बेहतरीन प्रश्नों का संग्रह लेकर आ रहे हैं, पूरे साल कंप्लीट कराएंगे, पूरे साल का करंट अफेयर देकर जाएंगे आपको आपके एग्जाम से पहले। आप हमारे साथ लगे रहिए। BPSC का एक बैच शुरू करने जा रहे हैं जहां पे BPSC के क्यूज टॉप 50 क्वेश्चन के साथ भी लेकर आएंगे। और संडे सैटरडे को वैसे छुट्टी रहती है, सैटरडे को नहीं संडे को, तो संडे को आप लोग क्या करेंगे कि एक टेस्ट रख दिया जाएगा BPSC को लेकर, ताकि वहाँ से भी आपकी प्रैक्टिसेस होती रहें पीटी को लेकर। उसके जो भी 67 की तैयारी करने के लिए जुड़ना चाहते हैं वो जुड़ेंगे। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में 11 बजे। बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का।